Everyone, welcome back to our channel multi cuisine by Aarti. आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ veg soya chunks biryani recipe, जो कि बनता है बहुत ही सेकेंडों सेकेंड में। इसे हम झटपट cooker में कम मसालों से बना सकते हैं और ये खाने में बहुत ही लाजवाब होता है। जैसे कि देखने में आपको लग रहा होगा वैसे ही ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है और इसे हम दो मिनट में झटपट cooker में बना सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं दो चॉप्ड onion लूँगी, उसके बाद दो चॉप्ड मैंने potato लिया है, उसके बाद मैंने थोड़े से कड़ी पत्ता, चार हरी मिर्च और पंद्रह करीब मैंने लहसुन लिया है। इधर ढाई सौ ग्राम मैंने सोया चंक्स को बॉईल करके निचोड़ के अच्छे से धो के रखा है। एक ग्लास मैंने चावल लिया है, धो करके उसको भी मैंने साइड रख लिया है। इधर मैंने तीन टमाटर और तीन red chilli को पेस्ट बना के रख लिया है। हमने cooker लिया है, उसमें oil ऐड करना है। आप जो भी oil खाते हैं वो आप डाल सकते हैं और क्वांटिटी भी आप घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। एक स्पून मैंने इसमें जीरा डाला है, थोड़ा सा गोटा धनिया, दो लाल मिर्च और दो इलायची और चार मैंने लौंग डाला है। उसके बाद मैंने दो करीब तेज़ पत्ता डाला है, दो टुकड़े दालचीनी के डाले हैं। अब मैंने जो भी हमने soya bean रखे थे वो मैंने डाल दिया है। अब इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। soya bean को पहले ही आप इसको बॉईल करके अच्छे से इसको निचोड़ के अच्छे से पानी में धो करके रख लीजिएगा। अब मैंने इसको फ्राई करना है हमें, जैसे कि ये दिख रहा है आपको गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद अब इसमें हम जो भी हमने onion काट के रखे थे दो वो डालने हैं, दो potato डाले हैं, वो गा, garlic डाला है, मिर्ची डाला है और garlic onion garlic और जिंजर का जो पेस्ट रखा था वो डाला है। उसके बाद इसे हम दो मिनट के लिए कवर करेंगे कि ये लो फ्लेम में अच्छे से कुक हो जाए। अब मैंने जो पेस्ट बना के रखा था tomato और red chilli का वो डाल दिया है। इसको अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। फिर से इसको दो मिनट के लिए कवर करना है। अब ये कुक होने के बाद ये देखिए इसका कलर कैसा चेंज हो जाता है। कुक होने के बाद इसको अच्छे से मिला लेना है और इसका टेस्ट बहुत ही यमी होता है। आप भूल जाएंगे नॉनवेज biryani. और ये देखिए कड़ी पत्ता डाला है। अब मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, कश्मीरी लाल मिर्च। इसमें मैंने चिकन तंदूरी मसाला, ये kasthuri methi ये धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक और उसके बाद इसे हम अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए, ये देखने में कितना लजीज लग रहा है, कितना tasty दिख रहा है। खाने में भी यकीन मानिए इतना ही tasty होता है ये। अब मैंने चावल जो धो के रखे थे वो डाल दिए हैं। इसमें मैं ढाई कटोरी करीब मैं पानी डालूँगी। इसको पहले हम मिला लेंगे अच्छे से, उसके बाद ढाई ढाई कटोरी मैं पा, पानी डाल दूँगी इसमें। जो नॉनवेज खाते हैं उन्हें भी इससे मोहब्बत हो जाएगी, मतलब वो भी कहेंगे कि नहीं हम तो soya chunks biryani ही हमें खाना है। एक बार जब वो बना के खा लेंगे उसके बाद, क्योंकि ये आपको ना टेस्ट ऐसा देगा कि आप भूल जाओगे कि चिकन क्या होता है, मटन क्या होता है। और वेज का वेज कभी भी आप बना के घर में आराम से झटपट कोई आए तो भी आप खिला सकते हो। और ये बहुत ही कम मसालों, कम चीज़ों से, घर की ही चीज़ों से बन जाती है, कोई एक्स्ट्रा हमें इसमें कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। अब मैंने लिड लगा दी है लो फ्लेम में, मीडियम फ्लेम में दो विसिल का वेट करना है। अब ये देखिए हमारा जो veg soya chunks biryani है ready हो गया है खाने के लिए। देखिए कितना लाजवाब दिख रहा है, कितना उतना ही tasty भी है खाने में। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.